प्रिलिम्स की जहां तक बात है, जहां तक क्वालिफाइंग नेचर प्रिलिम्स का है, अगर आप प्रीवेस एर क्वेश्चन को अच्छे से करके जाएंगे, और जो आपकी कॉंसेप्ट्चुल लर्निंग है, उसको आप रिवाइस करके जाओगे, जो आपकी टीचेट ने आ प्रिलिम्स की जाएगा, जो तुमने पढ़ा है, तो कहने का मतलब है, फिर कहते हैं कि इसको कैसे इन्हेंस करें, रिविजन, तो स्टाइटिफेक स्टडीज कहती है, कि कोई भी चीज जो पढ़ी जाती है, अगर हम उसका बार-बार रिविजन करते हैं, डब वो मेमरी में जाके लंबी टाइम तक स्टोर है, जितना तुमने साल पर मेनत करी है, सब बरबाद हो जाएगा, अगर तुमने रिवाइज नहीं किया, तो मैं एक हमेशा बात बूलता हूँ, एक लाइन बूलता हूँ, कि वाइज इस स्टूडेंट आलवेज रिवाइज, जो वाइज इ तुमने एक बार पढ़ लिया चीजों को इसका मतलब यह नहीं कि तुम 30 मार खाऊ, तुमको रिवाइज करना बढ़ेगा यार, भूल जाओ कि वरना, पढ़ा लिखा सब बरबाद हो जाएगा, इसलिए रिवीजन पे बहुत ज्यादा फोकस करना है, बहुत नहीं चीज़ अगर आप प्रिवेजर को अच्छे से करके जाएंगे, और जो आपकी आप कॉंसेप्ट्चुल लर्निंग है, इसको आप रिवाइस करके जाओगे, जो आपकी टीचर ने आपको पढ़ाया है, उसको आप रिवाइस करके जाओगे, तो आप बहुत असानी से मैस मैच सुनते हो जिसको भी फॉलो करते हो आप अच्छा करो गया तीसरा पॉइंट